हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं maths की बहुत ही जबरदस्त division ट्रिक लेके आया हूँ to divide any number by single digit. तो इसमें आप जो है टाइम सेव कर सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त fast calculation है इसमें, तो इसमें आप टाइम सेव कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको 4578 को तीन से भाग देना है, ठीक है, तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है 4578 बटे तीन, तो ये दोनों एक ही चीज है, मतलब कुल मिला के आपको इससे भाग देना है। तो इसको भाग देने के लिए आप इसको एक ही लाइन में इसमें आंसर निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, देखिए सबसे पहले क्या देखें कि हम ये देखें कि हमें किस संख्या से भाग देना है, तो हमें तीन से भाग देना है, तो तीन से भाग देना है तो पहला अंक इसमें चार है जो कि तीन से बड़ा है, ठीक है, तो हम सीधा सीधा यहाँ पे लिख सकते हैं तीन एकम तीन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम तीन एकम तीन, ठीक है, ये डायरेक्ट हमने लिख दिया। अब यहाँ पे चार में से तीन गए, बचा एक, तो एक को हमने यहाँ पे साइड में लिख लिया। अब ये क्या हो गए, पंद्रह हो गए, ये क्या हो गए, एक और पांच क्या हो गए, पंद्रह हो गए। अब हम तीन से भाग देंगे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, तीन पंजे पंद्रह, पांच बार भाग जाएगा, तीन पंजे पंद्रह, तो यहाँ पे हमने पांच लिख दिया, ठीक है, इस तरह से हमने पांच लिख दिया। अब तीन पंजे पंद्रह, अब पंद्रह में से पंद्रह गया तो शून्य बचा, तो यहाँ पे शेष शून्य बचा, तो यहाँ पे शून्य लिख दिया। अब शून्य सात को हम सात पढ़ेंगे, शून्य सात का मतलब सात है और तीन से भाग देना है तो कितने बार भाग जाएगा, तीन दूनी छह, तीन त्रिका नौ ज्यादा हो जाएगा, तो तीन दूनी छह, यानी हम दो बार इसमें भाग दे सकते हैं। अब तीन दूनी छह किया तो सात में से छह गया तो एक बचा, वो यहां लिख लिया हमने। अब ये क्या हो गया, अट्ठारह हो गया। अब हमें तीन से भाग देना था तो तीन छह अट्ठारह, सीधा सीधा पूरा पूरा भाग चला गया, तो तीन छह अट्ठारह, और ये हमारा आंसर आ गया, क्या आ गया, एक पांच दो छह, यही हमारा आंसर हो गया, एक हजार पांच सौ छब्बीस। तो ये single लाइन में ही आपका आंसर आ गया। देखिए है ना जबरदस्त ट्रिक। और इसमें और भी आगे देखिए, और भी बहुत ही जबरदस्त चीजें मैं ला, लाने वाला हूं इसमें, डेसिमल पॉइंट वाले, दशमलव वाले भी भाग अपन इसमें करेंगे। चलिए तो पूरी वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं अपन, ये है तिरपन हजार आठ सौ चौबीस को भाग देना है चार से, ठीक है, तो तिरपन हजार आठ सौ चौबीस को चार से भाग देना है, तो हम यहाँ पे सिर्फ तिरपन हजार आठ सौ चौबीस ही लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, तिरपन हजार आठ सौ चौबीस, ठीक है। अब यहाँ पे हमने तिरपन हजार आठ सौ चौबीस लिख लिया और हमें भाग किससे देना है, चार से देना है, इससे भाग देना है। तो चार से देखिए पहला अंक इसका ज्यादा है, चार से पांच ज्यादा है, तो डायरेक्ट हम चार से पांच में भाग दे सकते हैं। तो चार एकम चार, तो एक बार भाग गया, चार एकम चार। अब पांच में से चार गए तो क्या बचा, एक बचा, एक को हमने यहाँ पे बगल में लिख दिया। अब ये क्या हो गया, तेरह हो गया, तो चार तिया बारह, कितने बार, तीन बार भाग गया, तो चार तिया बारह। अब देखिए तेरह में से बारह गए तो एक बचा, तो एक जो शेष बचा वो हमने यहां लिख दिया। अब ये क्या हो गया, अट्ठारह हो गया, अट्ठारह हो गया तो चार चौके सोलह, अब कितने बार गया ये, चार बार भाग गया, तो यहाँ पे हमने चार लिख दिया, ठीक है। अब चार चौके सोलह हो गया तो अट्ठारह में से सोलह गए तो कितने बचे, दो बचे, तो दो हमने यहां लिख दिए। अब ये क्या हो गया, अब बाईस हो गया, बाईस हो गया तो चार पंजे बीस, चार छह चौबीस ज्यादा हो जाएंगे, तो चार पंजे बीस, तो पांच बार यहाँ पे भाग चला जाएगा, ठीक है। अब बाईस में से बीस गए तो दो बचे, तो दो को हमने यहाँ लिख दिया। अब ये क्या हो गए, दो पे चार चौबीस हो गए। ये कितने हो गए? दो पे चार चौबीस हो गए और हमें चार से भाग देना है तो चार से चौबीस में सीधा सीधा छह बार भाग जा रहा है, चार छह चौबीस। तो ये चार छह चौबीस यानी हमारा आंसर क्या आ गया? ये आ गया हमारा तेरह हजार चार सौ छप्पन, तेरह हजार चार सौ छप्पन। और जब ये fast आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो एक झटके में आंसर आएगा, इसका सेकंड्स में आंसर आएगा, ठीक है। जितना आप fast प्रैक्टिस करेंगे वैसे ही आप डायरेक्ट इसको बहुत जल्दी जल्दी करते जाएँगे। चलिए और आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं अगला वाला सवाल। तो देखिए इस सवाल पे आते हैं अपन, ये है इक्यासी हजार चार सौ अड़सठ। तो इक्यासी हजार चार सौ अड़सठ को हमें छह से भाग देना है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं इक्यासी हजार चार सौ अड़सठ, ठीक है। इक्यासी हजार चार सौ अड़सठ को हमें छह से भाग देना है, तो छह से हम भाग देंगे तो यहाँ पे देखिए पहला अंक ही छह से बड़ा है, इसका मतलब हम छह से आठ में भाग दे सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, छह एकम छह, एक बारी भाग गया, ठीक है। अब आठ में से छह गए, दो बचे तो दो हमने यहाँ बगल में लिख दिए। अब ये हो गए दो पे एक, इक्कीस हो गए, इक्कीस हो गए तो छह ती अट्ठारह, छह चौके चौबीस ज्यादा हो जाएँगे, तो छह ती अट्ठारह तो तीन बार भाग गया। अब 21 में से 18 गए तो कितने बचे, तीन बचे, तो यहाँ पे तीन लिख दिया हमने। तो अब ये क्या हो गए, अब ये चौंतीस हो गए, ठीक है। अब क्या हो गए, ये चौंतीस हो गए। तो अब छह से भाग देना है तो छह पंजे तीस, छह ही छंग छत्तीस ज्यादा हो जाएँगे, तो छह पंजे तीस, तो पांच बार भाग जाएगा। तो इस तरह से पांच बार भाग चला गया। अब चौंतीस में से तीस गए तो चार बचे, तो चार हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें उतार देंगे यहाँ पे शेष। तो अब ये कितने हो गए, छियालीस हो गए, छियालीस हो गए तो अब छह से छियालीस में भाग देंगे तो छह सात बयालीस, छह आठ अड़तालीस ज्यादा हो रहे, तो छह सात बयालीस, सात बार भाग जाएगा इसमें। कितने बार भाग जाएगा, सात बार भाग जाएगा। तो छह सात बयालीस और छियालीस में से बयालीस गए तो कितने बचे, चार बचे। तो अब चार को यहाँ पर उतारा तो ये चार पे आठ कितने हो गए, अड़तालीस हो गए, और छह आठ अड़तालीस यानी पूरा पूरा ये कट गया और आपका ये उत्तर आ गया। कितना आया, उत्तर आया आपका तेरह हजार पांच सौ अठहत्तर। कितना उत्तर आ गया, तेरह हजार पांच सौ अठहत्तर। तो देखिए आप कितना टाइम लग रहा है इसमें, और ये तो हम आपको समझा रहे हैं इसलिए इतना टाइम जा रहा है, वरना ये तो एक झटके में सवाल होने वाले हैं सारे, ठीक है। अब देखिए और आगे की तरफ बढ़ते हैं हम, तो ये वाला सवाल देखते हैं। देखिए ये क्या है, एक लाख उनचास हजार पांच सौ उनहत्तर को हमें सात से भाग देना है, ठीक है। तो अब हम इसको एक लाख उनहत्तर हजार एक लाख उनचास हजार पांच सौ उनहत्तर, ठीक है, एक लाख उनचास हजार पांच सौ उनहत्तर हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो एक लाख उनचास हजार और पांच सौ उनहत्तर, ठीक है, सिक्स नाइन। अब हमने क्या करना है, सात से भाग देना है, तो सात से भाग देना है तो अब देखिए यहाँ एक में तो जाएगा नहीं क्योंकि एक तो सात से छोटा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दो अंक लेंगे, दो अंक लेंगे तो अब सात से चौदह में भाग देंगे तो दो बार भाग जाएगा, तो सात दूनी चौदह, तो यहाँ पे क्या आ गया, दो आ गया। अब चौदह में से चौदह गए तो शेषफल क्या बचा, शून्य बचा, तो शून्य और नौ, शून्य और नौ को कैसे पढ़ेंगे हम, नौ ही पढ़ेंगे, तो ये नौ है, तो सात से नौ में भाग देंगे तो एक बारी भाग जाएगा, तो सात एकम सात।
सात एकम सात, अब नौ में से सात गए तो बचे दो तो दो हम यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है, अब ये कितने हो गए? दो पे पाँच पच्चीस हो गए तो अब सात से भाग देंगे, सात या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस ज़्यादा हो रहे तो तीन बार भाग जाएगा तो सात या इक्कीस हो गए। पच्चीस में से इक्कीस गए, चार बचे, चार को हमने यहाँ लिख दिया और ये हो गए छियालीस। कितने हो गए? छियालीस। अब सात छंग बयालीस और सात सत्ते उनचास ज़्यादा हो रहा तो सात छिंग बयालीस। तो सात छिंग बयालीस यहाँ पे छह बार भाग गया और छियालीस में से बयालीस घटाए तो कितने बचे? चार। तो चार हम यहाँ लिख देंगे। अब ये हो गए चार पे नौ, उनचास। तो सत्तू सत्तू उनचास, सात सत्ते उनचास। तो इस तरह से ये यहाँ पे सात आ गया। ठीक है तो ये हमारा आंसर आ गया। आंसर कितना आया हमारा? इक्कीस हज़ार तीन सौ सड़सठ। तीन सौ सड़सठ। तो इस तरह से ये देखें आप कितनी जल्दी जल्दी हो रहे हैं ये सवाल। चलिए अब दशमलव वाले को सवाल करते हैं। अब देखिए दशमलव वाले सवालों में क्या है, देखिए ये दशमलव वाले सवाल करते हैं, बहुत ही बेहतरीन सवाल है ये भी। तो देखिए इसमें ये क्या है, तीन लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ उन्यासी को हमें छह से भाग देना है, ठीक है। तो अब हम भाग देते हैं यहाँ पे और यहाँ पे लिख लेते हैं हम पहले, क्या लिखना पड़ेगा हमें, तीन लाख पैंतालीस हज़ार और दो सौ उन्यासी, दो सौ उन्यासी, ठीक है, तीन लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ उन्यासी लिख लिए। छह से हमें भाग देना है, तो अब छह से देखिए तीन में तो भाग जाएगा नहीं, तीन तो छोटा है, तो इसमें दो अंक लेने पड़ेंगे। दो अंक लेंगे तो ये चौंतीस हो गए, दो अंक लेंगे तो ये क्या हो गए, चौंतीस हो गए। तो छह पंजे तीस, छह छंग छत्तीस ज़्यादा हो गए, तो छह पंजे तीस, तो पाँच बार भाग गया, तो पाँच हमने यहाँ लिख दिए इसके ऊपर, ठीक है। अब छह पंजे तीस हुआ तो चौंतीस में से तीस गए तो कितने बचे, चार, तो चार को हम यहाँ लिख देंगे। तो अब ये कितने हो गए, चार पे पाँच पैंतालीस, चार पे पाँच पैंतालीस हो गए, तो छह सत्ते बयालीस, सात बार जाएगा, छह आठ अड़तालीस ज़्यादा हो जाएँगे, तो छह सत्ते बयालीस, ठीक है, तो छह सत्ते बयालीस हो गया। अब यहाँ पे तीन बचे तो तीन हम यहाँ पे लिख देते हैं, तो अब कितने हो गए ये, तीन पे दो बत्तीस हो गए, तो अब छह पंजे तीस, छह पंजे तीस, छह छह छत्तीस ज़्यादा हो जाएँगे, तो छह पंजे तीस। अब देखिए बत्तीस में से तीस गए तो कितने बचेंगे, दो बचेंगे, तो दो हम यहाँ पे लिख देंगे। अब ये कितने हो गए, दो पे सात सत्ताईस, दो पे सात सत्ताईस हो गए, तो अब छह से भाग देना है हमें, तो छह चौके चौबीस, छह पंजे तीस ज़्यादा हो रहा है, तो छह चौके चौबीस, चार बारी भाग जाएगा, छह चौके चौबीस हो गया। अब यहाँ पे बचा तीन, तो तीन को हम यहाँ पे लिख देंगे। अब देखिए ये हो गए उनतालीस, तो छह छंग छत्तीस, छह बार भाग जाएगा क्योंकि छह सात बयालीस ज़्यादा हो जाएगा, तो छह छंग छत्तीस हो गए। अब हमारे पास शेषफल कितना बचा, उनतालीस में से छत्तीस गए तो तीन बचा शेषफल। अब देखिए इसके आगे कोई संख्या नहीं है, और जब कोई आगे संख्या नहीं होती है तो हम क्या करते हैं, दशमलव लगाते हैं। क्या लगाते हैं, दशमलव लगाते हैं। तो यहाँ पे भी दशमलव लगाएँगे और यहाँ पे भी हम भागफल में भी दशमलव लगा देंगे, ठीक है। अब दशमलव लगा के हम क्या करते हैं, शून्य बढ़ाते हैं। तो शून्य बढ़ाएँगे तो अब क्या हो गए, ये तीन और ज़ीरो क्या हो गए, अब तीस हो गए। ये कितने हो गए, तीस हो गए। तो छह से पहाड़ा पड़ो तीस के लिए, तो छह पंजे तीस ठीक पाँच बार चला जाएगा। तो ये आ गया आपका उत्तर, कितना आ गया, देखिए यहाँ पे लिख लेते हैं इसका उत्तर कितना आया, यहाँ पे लिख लेते हैं सत्तावन हजार पाँच सौ छियालीस दशमलव पाँच। इसको दशमलव पाँच शून्य भी लिख सकते हैं, अगर दो अंक में लिखना है तो दशमलव पाँच शून्य भी इसको लिखा जा सकता है। अब देखिए ये सवाल करते हैं, बस लास्ट सवाल ये करते हैं, ठीक है, और इसको लास्ट सवाल को आप ध्यान से देखिएगा। इसमें लास्ट सवाल में क्या है, देखिए यहाँ पे लास्ट सवाल में है एक लाख चौबीस हजार तीन सौ अट्ठारह को नौ से भाग देना है। कितने से भाग देना है? नौ से भाग देना है। तो नौ से भाग कैसे देंगे, देखिए सबसे पहले क्या करें, हम इस फिगर को लिख लेते हैं यहाँ पे साफ साफ। कितना है? एक लाख चौबीस हजार तीन सौ अट्ठारह और इसको हमें भाग देना है कितने से? नौ से। तो नौ हम यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। अब देखिए एक तो छोटा है तो यहाँ पे दो अंक लेने पड़ेंगे हमें, तो नौ से बारह में भाग देंगे। तो नौ से बारह में भाग देंगे तो कितने बार जाएगा? एक बार जाएगा। नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, तो ज्यादा हो जाएगा, तो नौ एकम नौ। अब बारह में से नौ गए तीन बचे, तो तीन हम यहाँ ले लेंगे। अब ये हो गए तीन पे चार चौंतीस, तीन पे चार चौंतीस हो गए। तो देखिए नौ तिया सत्ताईस, नौ चौका छत्तीस ज्यादा हो जाएंगे, तो नौ तिया सत्ताईस यानी यहाँ पे तीन बार भाग जाएगा। और चौंतीस में से देखिए अब चौंतीस में से हम यहाँ पे सत्ताईस घटाएंगे तो कितने बचेंगे हमारे? सात बचेंगे। कितने बचेंगे? सात बचेंगे। तो सात बचे तो ये सात पे तीन तिहत्तर हो गए। तो अब यहाँ पे नौ आठ बहत्तर, नौ नौ इक्यासी ज्यादा हो जाएगा, तो नौ आठ बहत्तर, तिहत्तर में से बहत्तर गया तो एक बचा, तो यहाँ पे एक लिख दिया। अब ये क्या हो गया? एक पे ग्यारह हो गया, तो नौ एकम नौ, तो यहाँ पे एक आ जाएगा। नौ एकम नौ एक बार गया। अब ग्यारह में से नौ गए तो दो बचे, तो दो यहाँ पे हम ले लेंगे। तो अब ये क्या हो गया? दो पे आठ अट्ठाईस हो गए। अब दो पे आठ अट्ठाईस हो गए तो अब कितने बार भाग जाएगा? नौ तिया सत्ताईस, तीन बार भाग जाएगा। कितने बार भाग जाएगा? तीन बार भाग जाएगा, क्योंकि नौ तिया सत्ताईस, यहाँ पे अट्ठाईस है तो नौ तिया सत्ताईस। अब क्या बचा हमारे पास में? शेषफल हमारा बचा है एक। अब यहाँ पे देखिए अंक खत्म हो गए, तो अब हमें इसमें आगे और बढ़ाना है, तो हम क्या करेंगे? दशमलव लगाएंगे यहाँ पे और दशमलव लगा के एक बिंदी बढ़ाएंगे। तो एक बिंदी बढ़ाई तो अब कितने हो गए? ये एक और शून्य कितने हो गए? दस हो गए। दस हो गए तो नौ एकम नौ, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? एक आ जाएगा। ठीक है, अब नौ एकम नौ, अब दस में से नौ गए तो फिर एक बचा। ठीक है, तो यहाँ पे एक बचा शेषफल। अब फिर शून्य उतारेंगे यहाँ पे, तो अब फिर ये दस हो गए, एक और शून्य कितने हो गए? दस हो गए, तो नौ एकम नौ। तो ये सिलसिला जारी चलता रहेगा, मतलब ये जो है ये सिलसिला चलता रहेगा, ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल हो गया। तो इसका आंसर कितना आया यहाँ पे? इसका आंसर यहाँ पे लिख देता हूं मैं साफ साफ। आंसर इसका आया, देखिए यहाँ पे आंसर इसका आया तेरह हजार, तेरह हजार तेरह हजार आठ सौ तेरह, तेरह हजार आठ सौ तेरह यहाँ पे और दशमलव एक एक लिख सकते हैं। एक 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 भी आएगा कंटिन्यू में, या एक के ऊपर बार लगा सकते हैं। खाली एक के ऊपर बार का मतलब क्या होगा, पॉइंट वन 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 ऐसे कंटिन्यू चलता रहेगा। तो देखिए ये
आपने देखा कि।
से किस तरह से आप समय बचा सकते हैं calculation में, जैसे कंपटीशन में या फाइनल एग्जाम में कई ऐसे बहुत सारे calculation होते हैं जिनमें कई स्टूडेंट्स नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए बहुत ही सरल विधि है। अगर इससे आप प्रैक्टिस करेंगे तो मैं समझता हूं कि ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा आपको जो है बीस सेकंड, पच्चीस सेकंड या एक मिनट, एक मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये विधि बहुत ही ज्यादा कारगर सिद्ध होगी आप लोगों के लिए, बहुत ही ज्यादा यूजफुल होगी। तो मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Thank you, thank you very much.